दोस्तों मैंने अभी थोरा देर पहले जिस पेसेंट के बारे मैं जिग्ड किया था पंडारक स्वास्तकेंद पंडारक पटना बिहार से एंबुलेंस सेवा नहीं रहने के कारण देखे उनकी क्या हालत है वो एक्सपायर कर गए ये एक रेलवे करमचारी पंडारक स्वास्तक देखे लिए अच्छे खासे इंसान एक्सपायर कर गए अभी तो मैंने इनके बारे में थोरा दर पहले लाइव होके बताया था लेकिन देखिए ये एक भी डाक्टर नहीं है एक भी डाक्टर नहीं है देख लीजिए उन दलालों और उन चूतियां जो जितने मंत्री भी ह आओ इस पर अमल करें सिफ बोट बैंक के लिए अपनी राजनीती ना करें यहां पर देखे परीजनों की क्या हालत रो रोकर परीजन की हालत बुरा हो चुकी है यहां पर सिफ देख लीजिए एक चोटा सा पच्छा रोड़ा है लेकिन यहां पर कोई सुनभाई नहीं नहीं एंबुलेंस सेवा है और नहीं यहां पर एक भी डॉक्टर है अब भी तक डॉक्टर तीन गंटा से यहां पर पैसेंट बैटा हुआ लेकिन यहां पर एक भी डॉक्टर नहीं है प्लीज इस वीडियो को इतना सेर करें कि उस डॉक्टर जो की अपना प्राइवेट कि लीव निवी खोला हुए डग्टर अभी जो कौन से ड़क्टर हैं जी अभी के है के देखिए यहां के स्टाफ हैं यहां के डॉक्टर करें भी चार्ज में आभी तो यह भॉल जो कि अपने प्राइबेट किलिजिक पर बैठे हुए फ्राइबेट किलिक है नहीं का प्राइब तेनके स्टाफ हैं सरकारी करमचारी वह प्राइवेड क svenak प्राज्ट होए लेकिन यहां इस होस्पीटल में का duty होने के कारण हुगा यहां पहलं हो यहां पयां पर दीन अभी हता है इस इन की स्थितिक थे वी volontari nis प्लीज दोस्तों इसे इतना सेर करें इतना सेर करें कि वो जो डाक्टर अभी इंचार्ज में उसे पता चले कि जन सकती क्या होती है प्लीज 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 देखिए जन अक्रोस है अगर यहां पे कुछ होता है इसकी जिम्मेवारी यहां कप होस्पीटल इंचार् जाए यार कम से कम इस पर तो तरस खाओ शाले डाक्टर अपने प्राइबेट किलिक पर बैठे हुए हो मुहम्मद इकबाल मुहम्मद इकबाल नाम है उनका स्वास्त मंत्री आप अगर आपके पास यह वीडियो जाएगा तो प्लीज आप इस पर अमल करें अमल करें इस पर अजस्त मंत्री